फिर से आगया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सब की भलाई, अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना, बिग ब्लिस लेकर आएगा, दस मिनट में आपके घर पर दवाई, बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान इसे बात करें अगर अब बिनौलाखल की, तो बिनौलाखल का फरवरिवाद देखने 3213 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 3.5 fulfill की गिरा वट है, हम देखने की बिनौलाखल का फरवरिवादं best, 31 summer पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 32zar का लेवल तोड़ दिया है ज़िस, बिन आपी समय से देख रहे थे कि बिनौला खल का वायदा बजार NCDX पर 3300 के उपर ट्रेड करता नजर आ रहा था, सीमी दैर में ट्रेड करता नजर आ रहा था, नहीं जादा मंदी देखने को मिली थी, नहीं जादा तेजी, लेकिन अब देख रहे हैं कि कैसे बिनौला खल का वा वारी सब्ता में गिरावट देखने को मिलें कि हम देख रहे हैं कि यहां से जो करेक्शन डियू थी अब वो यहां से थोड़ी गहराती नजर आ सकती है इस वक्त 3118 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है पाइजी ही की ओर है विनौला खल की जैसे कि इस बार हमने कपास की उतपादन में कमी आते हुए duż मंडियों में अच्छी क्वालिटी की जो कपास से कम देखने को मिल रही है क्योंकि इस बार कीटो का प्रुको कपास की फसल पर ज्यादा देखने को मिला और बेमौसम बारिश की वज़ा से भी कौटन की जो कपास की फसल थी वो खराब होती नज़र आई जिसकी वज़ा से कपास के वीजों में भी कमी है कपास की फसल में भी कमी है और जब कपास के वीजों में कमी रहेगी तो उसकी कमी का असर विनौला खल के स्टॉक पर भी पड़ता नजर आएगा और उसी की वज़ा Baptist से देख रहे हैं कि इस बार विनौला खल की कमी थोड़ी देखी गई है वहीं इस बार दूद के उतपादन में भी कमी देखी गई है milk production ही दूद का जो production है उसमें भी कमी दर्च की गई है क्योंकि इस बार हमने देखा था कि लोगडॉन लग गया था और जो पशुचारा जो घास खिलाई जाती है पशुओं को उसकी कीमतों में बड़त देखने को मिलीती जब पशुओं के उपर निवेश कम किया जाएगा उनको पूरा प्रॉपर फीडिंग नहीं दी जाएगी तब दूद का जो उतपादन है कम ही देखने को मिलेगा और बिनौला खली एक मातर ऐसा प्रॉडक्ट है एक ऐसा उतपाद है जो पशुओं के अंदर दूद के फैट की मातर को और दूद की मातर को बढ़ा सकता है इसलिए जानकारो दौरा अभी हाल फिलाल में ऐसी अटकले लगाई जा रही है ऐसा हनुमार लगाए जा रहा है कि आगे भविश्य में डेरी सेक्टर और पोल्टरी सेक्टर से बिनौला खल की इंडस्ट्रियल डिमार्ड में थोड़ी तेजी देखने को मिल सकती है लेकिन हमने जब अभी बिनौला खल को 3400 तक के लेवल्स तक जाते वे देखा था तब हमने देखा था कि उची कीमत पर बिनौला खल की जो खरीद फरोक्त थी वो थोड़ी कम हो गई थी क्योंकि जो बोल्टरी और डेरी उद्योग हैं उनकी लागत लगातार बढ़ती ही नजर आ रही थी जिसकी वजासे उन्होंने भी थोड़ी खरीद फरोक्त कम कर दी और सरकार ने भी इसके खल के उपर बोल दिया है कि खल को कोई जादा दिनों तक स्टॉक करके नहीं रख सकता है हमने इसकी खबर आपको पहले भी दे चुके हैं अभी ओवरोल रुजान बिनौला खल की कीमतों में तेजी काई रहेगा इंडस्ट्रिल डिमांड जानकार द्वारा अभी भी उठती नजर आ सकती है मिल्क पाउडर और दूद के कीमतों में भी बड़ोतरी देखने को मिल सकती है तो ओवरोल रुजान बिनौला खल में तेजी काई है हमारे जो एक्सपर्ट है केडिया एडवाइजरी के डिरेक्टर अजे केडिया उनके मताबिक बिनौला खल आने वाले दिनों में 300 से लेकर 4000 तक की बे लेवल दिखाता नजर आ सकता है और अगर शांदार बढ़त रही और अगर डिमांड बहुती जादा देखने को मिली तो हो सकता है कि 4000 के भी उपर बिनौला खल की कीमता वैदा बजार में निकल जाए 4000 का भी आखड़ा पार कर जाएं तो कोई जादा बड़ी बात नहीं होगी बिनौला खल में ओबरॉल तेजी का ही रुजान है वाट्रोग को अपडेट है करना तक बिग बिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्स्प्लोर है करना बिग बिस खुशियों की अपनी दुकान